हलो फ्रेंड्स, विल्कम टो स्टडी टू फ्लाई आज के इस वीडियो टिटोरियल में हम लोग ये की का सेक्शन स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें आज हम लोग बाइलोजी पढ़ने वाले हैं ये चैप्टर का नाम है प्लान फिजियोलोजी अच्छा, फादर ओफ प्लान फिजियोलोजी जैसे के ये फादर ओफ प्लान फिजियोलोजी इसका मतलब क्या होता है मतलब इस सबजेक्ट के बारे में इस टॉपिक के बारे में स्टेफिन होल्स, he was the very expert person इसके बारे में इसका सारा नौलेज था, प्लांट फिजियोलोजी के बारे में, तो इसे कहेंगे, फादर फ्लांट फिजियोलोजी, and who is that person, स्टेफेंस हॉल्स, ऐसा कॉशन्स पूछा जाता है, एससी में, और बैंक के एक्जाम्स में, who is the father of फ्लांट फिजियोलोजी, वहा पर आपका आंसर क्या होगा, स्टेफेंस हॉल्स, ठीक है, तो आई होप जब यह कॉशन्स आप सुख से पूछा जाएगा, तो आप इसका जवाब दे पाएंगे, ठीक है, next, germination, development of plant from seed after a period of dormancy, देखिए हम लोग जानते हैं कि हम लोग भी, एक सिंगल से डिवलप करते हैं, एक सेल से पूरा human being बनता है, उसी तरह plant में भी एक seed से पूरा plant बनता है, one seed to plant, यह जो पूरा जड़नी हुआ from seed to plant, that is germination, after a period of dormancy, अब आप लोग सोचते होंगे कि dormancy क्या होता है, देखिए dormancy मतलब होता है, जैसे कि बहुत देर कुछ काम नहीं करना, ग्रोथ रुख जाना, development रुख जाना, physical activities रुख जाना, उसे कहते हैं dormancy, तो seed का development कब होता है, कैसे होता है, सबसे पहले seed बना, seed से plant बन रहा है, after a period of dormancy, तब उसे कहेंगे germination, और dormancy का मतलब क्या होता है, ग्रोथ, डिवलप्मेंट, and physical activities are stopped, तो बहुत simple यहाँ पर, ठीक है, अगर आप से आप कोई question करेगा, what is dormancy, अगर इस तरह का question अगर SEC में पुछा गया, तो अब आप इसको जवाब दे पाएंगे, the period in which growth, development, physical activities of a plant are stopped, is called dormancy, ठीक है, तो dormancy किसे कहते हैं, यह concept, I hope कि clear हो गया होगा, अब देखिए, germination, plant का development from seed, बस इतना ही जान लिजए, बहुत है, अब देखिए, यह क्या है, यह seed है, समझ में आ रहा है, यह seed है, अच्छा, यह seed अभी किसके अंदर है, soil के अंदर है, सबसे पहले हम लोग यह जानते हैं, कि soil के, यह तो हमारा concept है, जो हम लोग बच्पन से जान रहे हैं, कि एक बीच जब मिटी के अंदर रहता है, तो इसे ही एक plant होता है, तो seed का नीचे का part, यह राडिकल, राडिकल बनाता है, रूट सिस्टम, राडिकल से बनता है, रूट सिस्टम, इस रूट सिस्टम, अब इस उपर वाला पार्ट, इसको कहते हैं, प्रिमल, प्रिमल से बनता है, शूट सिस्टम, क्या बनता है, शूट सिस्टम, यह पार्ट राडिकल, ब्राउन वाला हिस्ता, यह पार्ट ग्रिन वाला प्रिमल, प्रिमल से पुरा शूट सिस्टम बन रहा है, यह पुरा शूट सिस्टम हो गया, और राडिकल से पुरा रूट सिस्टम बन रहा है, यह पुरा रूट सिस्टम है, और रूट, यह वाला हम इसका काम होता है स्वाइल से पानी अब्सॉर्फ करना अब यह कैसे अब्सॉर्फ करता है यह हम लोग थोड़ी देर के बाद पढ़ेंगे ठीक है अब जैसे के एक सीट को भी प्लैंट बनने में कुछ चीज बहुत जरूरी उसका मतलब कंडिशन है during germination seed requires, seed को क्या क्या चाहिये एर, water और temperature तो एर यानि कि कैसा एर ? उसको oxygen कंटेनिंग एर चाहिए ठीक है ऄानी चाहिए यानि कि moisture, Soil अगर उकदम्स रूखा Soil हो एकदम dry Soil हो तब क्या Seed फ्लैंट बन पासेगा सॉयल में moisture होना चाहिए और suitable temperature तो यह question SAC में पूछा जाता है कि what are the conditions for germination तो उन में चार option दिया जाएगा air, water, temperature, sunlight तो यह चार तीनों से रही है लेकिन इस तरह को question तो नहीं आ सकता तो उन नों क्या दे का question कैसे रहेगा which of the following is not, not दे दिया जाएगा मतलब which is not required for germination तो answer क्या होगा sunlight यह देखिए, यह question यह SAC 2014 में पुछा किया है A seed can germinate in the absence of मतलब एक बिच्चा germinate कर सकता है किसके absent में अब भी थोड़े दिर पहले हम लोग पढ़े हैं यहाँ पे necessary condition है हवा, पानी, temperature तो मतलब यह तीनों बहुत जरूरी है seed को germinate करने के लिए तो क्या मेरा answer oxygen होगा नहीं क्या मेरा answer moisture होगा नहीं मेरा answer temperature होगा नहीं क्योंकि यह तीनों बहुत जरूरी है germinate करने के लिए seed को अगर यह तीनों नहीं रहेगा तो seed germinate नहीं करेगा these are the conditions for seed germination तो इन में से कौन सा condition नहीं है adequate light तो मेरा answer क्या होगा adequate light अब देखिए sometimes plants fell to germinate due to seed coat impermeability अब आप सोचते होगे कि इसका मतलब क्या है अब देखिए plant germinate नहीं कर पाता है कभी कभी क्यों due to seed coat impermeability अब इसका मतलब क्या है आपको explain कर रहे है देखिए गौस सुनिए germinate करने के लिए क्या होता है seed pass करता है कहाँ pass करता है digestive tract में किसके digestive tract में bird के हर bird के digestive tract में नहीं कर सकता है जो bird fruit खाती हो उस bird के digestive tract में fruit eating bird जो fruit eating bird के digestive tract में seed जाता है तब उस वक्त क्या होता है seed coat seed के उपर में एक cover होता है इस cover को कहते हैं seed coat जैसे ही जैसे ही fruit eating bird के digestive tract में जाता है seed तो उसका seed coat rupture कर जाता है जब seed coat rupture कर रहा है तो dormancy जो होता है seed का break कर जाता है dormancy क्या होता है हम लोग थोड़े देर पहले पढ़ है growth, development, physical activities जब stop हो जाए तब उसे कहते हैं dormant state जब dormancy उसका break हो गया मतलब dormancy जब तूट गया उसका मतलब अब उसका growth हो सकता है अब उसका development हो सकता है उसका physical activities हो सकता है जैसे ही seed को structure किया dormancy, break किया and hence, it starts growing इत मतलब सीड ठीक है, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि क्योंकि जब dormancy ब्रेक कर रहा है तब क्या होगा it starts growing इसे फिर से समझिए, अच्छे से समझिए, ये important है, ये इसे question आता है से से में, देखिए, सबसे पहले seed past किया, मतलब इंटर किया, seed इंटर किया, कहां इंटर किया digestive tract में, fruit eating bird का, seed coat rupture किया, seed coat rupture किया, dormancy break हुआ तो उसके कारण, now seed starts growing, तो plant बना, ठीकिए लेकिन, sometimes seed coat impermeable होता है, जिसके कारण, seed coat impermeability के कारण, seed coat rupture नहीं कर पाता है तो dormancy तो break होगा ही नहीं, when seed coat rupture, जब seed coat rupture होता है, तब ही dormancy break करता है dormancy break नहीं होता है, तब उसके वज़ा से क्या होता है, कि seed plant नहीं बन पा रहा है तो हम लोग कह सकते हैं कि plant fell to germinate ठीक है समझ में आया हम यहाँ पर क्या कह रहे है यहाँ पर से एक question आया है SAC में आये उस question को solve करते है आये देखते हैं यह question यह question SAC 2006 में पुछा रहा है The seeds of certain plant fell to germinate If they do not pass through the digestive tract of fruit eating birds due to मैंने जैसे आप लोग को explain किया यह बिल्कुल वैसे ही question आया है बिल्कुल वैसे ही I hope कि आप लोग सबको इसका अंसर अब मालूम होगा बिना option देखे बता सकते हैं सही answer क्या है ठीक है Hibernation No Infertility No Sick Code Impermeability जब आपका अंसर मिल गया आगे option देखने के कोछ जरुवत नहीं है चलिए अब next point हम लोग पढ़ते हैं Imbibition Imbibition क्या होता है Adsorption of water molecules by solid particles without forming solution सबसे पहला keyword Imbibition में absorption देखिए absorption और absorption दोनों अलग-अलग term होता है Imbibition में हमेशा it is adsorption Water solid particle से adsorb होता है यह है solid particle Solid particle पानी को adsorb किया लेकिन कोई solution formation नहीं हो उसा कहते हैं Imbibition So what is Imbibition? Water का adsorption solid particles से और हम लोग यह भी कह सकते हैं कि solid particle पानी को जब adsorb करें और कोई solution नहीं बनाए तब कहेंगे उसको Imbibition Imbibition का example है जो के हम सब जानते हैं क्या? देखिए rainy season में ज्यादतर क्या होता है आपका wooden door wooden मतलब लकडी लकडी का दर्वाजा जाम हो जाता है ज़े दोनों दर्वाजा खोडने कोशिश करते हैं तो वो नहीं खोता है This is duty Imbibition Rain water जो है वो दर्वाजा दर्वाजा क्या है? वेक solid हुआ उससे Imbibition कर जाता है मतलब Rain water का adsorption हो जाता है दर्वाजा पर जिसके दर्वाजा चहां पर खोलता है उसके एच पर जिसके कारण वो खोल नहीं पाता है This is Imbibition तो इसका example क्या है? wooden door and और एक एक जामपल ले लिजे window frame कभी-कभी ऐसा खिड़िया के साथ भी होता है खिड़िया हम बहुत खोलने के कोशिश करते हैं वो खुलते नहीं है अच्छा next point next topic osmosis osmosis क्या होता है अब से पहला बात में यह osmosis और endosmosis, exosmosis, hypotonic hypotonic पढ़ाने से कर ले आपको यह बताना चाहती हूं कि यह सब process में movement हमेशा water molecules का होता है आप लीज यह बात को अपने mind में रखिए कि movement हमेशा solvent होता है जब भी कोई move करता है when there is a flow तब हमेशा solvent flow करता है move हमेशा solvent करता है solute कभी move नहीं करता है कभी नहीं movement हमेशा solvent का होता solvent क्या होता आप जानते है water solvent हो गया movement of water molecules अब आप असमसित में पढ़ रहे है water molecules का movement from the region of high chemical potential to lack of a lower chemical potential across a semi-permeable membrane water molecules move कर रहा है कहां से high chemical potential region to lower chemical potential region इसका मतलब क्या होगा सपोज किजे एक higher concentration region है और एक है lower concentration region तो पानी मूफ करेगा higher concentration region से lower concentration region में through a semi-permeable membrane एक semi-permeable membrane रहेगा दोनो solution का separation जो होगा वह होगा by means of semi-permeable membrane तो osmosis में बहुत important term है semi-permeable membrane और भी एक example हम लोग लेंगे osmosis जो हो जैसे कि हम आपको बताएं यहाँ पर की vibration doors में होता है windows में होता है उसे तरह osmosis कहां होता है यह भी मैं बताऊंगी पानी यहाँ पर मैं बताई थी आप लोग को शायद याद होगा कि पानी soil से absorbed होता है root hair root hair पानी को absorb करता है soil से ठीक है तो जब root hair पानी को absorb कर रहा है soil से तो कैसे absorb कर रहा है आप लोग सोची कैसे it is absorbing by means of osmosis osmosis is required for the absorption of water from the root hair ठीक है I hope यहाँ तक आप लोग clear हो क्या होगा यह question ssc में पूछा गया है चलिए discuss कर लेते हैं यह देखिए in plants water is absorbed by the root hair is by the process of क्या होगा अंसर आप लोग इसका अंसर भी जानते हैं देखिए मैं एक statement को बार बार इसलिए repeat करती हूँ ताके आप लोग के दिमाग में यह bad जाए आप लोग question देखें और answer देदें आप लोग बस यह देखिएगा तो आप लोग के मन में तुरत आना चाहिए कि मैंने आप लोग से कहा था कि root here पानी absorb करता है soil से तो वह कैसे होता होगा कोई तो तरीका होता होगा through osmosis osmosis क्या होता है यह में explain कर चुकी हूँ तो यहाँ पे answer क्या होगा osmosis बस इसे टिक किजिए चलिए आगे देखते है मैंने कहा है कि movement हमेशा solvent का होता है movement ठीक है solute कभी move नहीं करता है कभी नहीं अब indosmosis यह सब term आप लोग को रटने की जरुवत नहीं है क्योंकि यह बार बार आपके life में आएगा तो इससे लिए इसका meaning समझिए इसका deep meaning इंडो मतलब अंदर exo मतलब बाहर osmosis बता दिये हैं क्या होता है osmosis आप जानते हैं होता क्या है movement किसका होता है solvent का उसका मतलब पानी अंदर जाएगा क्योंकि indoor term है जिससे पता चल रहा है कि पानी अंदर जाएगा entry of water into the cell तो cell के अंदर पानी का entry होना उसका हैंगे endosmosis यह है मेरा cell जब पानी इंटर कर रहा है तो cell क्या होगा cell का size increase करेगा ना जब cell के अंदर पानी जा रहा है of course cell का volume increase कर जाएगा ठीक है अब exo मतलब बाहर exit of water from the cell यह था cell cell में से पानी निकल रहा है तो cell क्या होगा चप्टा हो जाएगा इसे हम flaccid कहेंगे English में और जब cell बढ़ रहा है target तो यहाँ पे cell की volume क्या हो रहा है increase कर रहा है , cell decreased in volume सेल की volume यहाँ पे decrease कर रहा है यहाँ पे cell की volume increase कर रहा है तो जब भी endosmosis होगा उसका मतलब endoterm से entry of water into the cell exosmosis होगा तो मतलब exit of water from the cell endosmosis में cell turgit हो जाएगा exosmosis में cell flaccid हो जाएगा flaccid cell का volume decrease कर जाएगा endosmosis में cell का volume increase कर जाएगा I hope endosmosis और exosmosis आपको clear हो गया है अब आप इसे कभी नहीं बुलेंगे आप पढ़ेंगे hypertonic hyper hyper मतलब ज्यादा hypo hypo माने कम कहते हैं न hyperglycemia बहुत ज़्यादा सुधर बढ़ जाना यह सब होते हैं न उसी तरह यह भी hyper है hypertonic solution और यह hypo, hypo मतलब कम यह तो हम लोग का basic knowledge है hyper, hypo, indo, exo यह सब समझते हैं hypotonic मतलब कम lower concentration जैसे hypertension hypertension होता है न अच्छा क्या चोड़िए hypertonic मतलब hyperterms आप लोग समझेंगे यहाँ पे higher होगा hypotonic, hypoterms आप लोग समझेंगे यहाँ पे lower होगा hypertonic में क्या हो रहा है हाई, statement को यह पर read कीजिये मेरे साथ higher concentration of solute solute कुछ भी हो सकता है चीनी, नमक या और कुछ higher concentration of solute compared to another solution hypotonic lower concentration of solute compared to another solution ठीक है यह मेरा एक solution है इसमें solute का concentration बहुत high है और यह एक solution है इसमें solute का concentration बहुत low है बस यहाँ तक इतना concept तो clear हो गया होगा समझ गया होंगे आप लोग अब cell volume decrease कैसे करता है cell volume increase कैसे करता है यह मैं आपको question के साथ समझाती हूँ देखिए मैंने एक cell लिया उस cell को a cell increase यह question आप से यह question पूछा गया था SSC CPO July 2014 में ठीक है hypertonic hypertonic के यह question है cell increase in volume when it is placed in अब आप लोग सोचते होंगे मैं आपने तो कहा था कि cell को volume increase करता है जब वो endosmosis होना चाहिए तो यहाँ पर option में तो endosmosis नहीं है तो हम क्या tick करेंगे don't worry option में नहीं है तो क्या हुआ जो options है उसे देखते है options को eliminate करते है चलिए hypertonic solution अब दिमाग में आप visualize कीजिए कि hypertonic solution कैसा होगा सबसे पहले यह cell है इसे हमने रखा एक hypertonic solution में this is hypertonic solution यह जो मैंने rectangle में बनाया यह suppose कीजिए hypertonic solution है और यह मेरा cell है hypertonic solution में solute का concentration बहुत high है देखे जब एक acid concentrate रहता है तब हम लोग क्या करते है उसको dilute करते है करते है न उसी तरह यह hypertonic solution का concentration बहुत high है तो इसे हम लोग dilute करेंगे तो dilute करने के लिए पानी कराईए तो पानी कहां से आएगा यह पानी cell से निकलेगा इदम गोर से समझीए मैं क्या समझाना चाहरे है hypertonic है उसका मतलब solute का concentration बहुत high तो जैसे एक acid concentrated acid होता है तो उसे dilute करने के लिए हम लोग पानी कर स्तिमाल करते है उसी तरह यहाँ पर भी यह hypertonic solution है solute concentration बहुत high है तो इसे dilute करने के लिए हमें पानी चाहिए वो पानी कौन देगा cell जो इस hypertonic solution में डाला है हमने cell से जब पानी निकल रहा है तो क्या होगा cell का size आप भूल गया है तो देख लिए यहापर confuse हो रहे हैं तो देख लिए exit of water from the cell volume decreases volume क्या हो जाएगा decrease होगा तो यह मेरा answer होगा of course not hypertonic is wrong मैंने beginning में कहा था कि option eliminate करना है तो hypertonic नहीं होगा उसके बाद next देखिए इसे रटिये माल अगर आप इसे रटियेगा कि माम hypertonic बोली तो इज़ाम में hypertonic जग टिक करेंगे यहाँ पे कॉशन में बदलाव आ सकता है तब वहाँ पे आप शायद problem में आ सकता है इसका आप concept समझे अब हम वही cell लिया cell को hypotonic solution में रखा यह जो मैंने rectangle बनाया है यह hypotonic solution है और यह बीच वाला गोला जो है यह cell है यह hypotonic solution में हमने cell को रखा hypotonic में क्या होता है यह भी आपको फ्वेदर काले पड़े है lower concentration of solute solute को concentration बहुत कम है यह मैं नीचे का arrow बना रही हूँ यह solid concentration कम है इंडिकेट कर रहे है solute concentration कम है उसका मतलब क्या यह dilute है यह dilute है यह dilute है उसका मतलब जैसे के एक acid बहुत dilute है concentrate करना यह तो उसमें क्या करेंगे हम लोग सबने कालाします पानी को यह हटाना होगा ना कॉय प्रोसेस से पानी उडाना होगा तब ही तु उसको concentrate करेंगे heating process किसी से भी हमको पानी को रिमूwe करना तब ही तो यह concentrate होगा लेकिन यहांपक तब नहीं कर सकते हैं, तो यह हाइपोटोनिक है, उसका मतलब solute concentration बहुत कम, तो यह कैसा हुआ, solute concentration बहुत कम, यानि कि यह बहुत dilute हुआ, तब dilute को हमें concentrate करना है, तो concentrate करने के क्या करेंगे, इसमें पानी रिमूफ करेंगे, तो हम हम रिमूफ कर रहे हैं, यहां पर से जब H2O निकल रहा है तो वह H2 और किसमें जाएगा? सेल में जाएगा तो पानी जब सेल में जा रहा है यहाँ पर देखिए इंट्रियो वाटर इंटु दे सेल वॉल्यूम इंक्रीज तो वॉल्यूम सेल का क्या होगा? इंक्रीज करेगा अब आप समझ गया है जब हाइपोटॉनिक सल्यूशन में रखेंगे हाइपोटम से पता चल रहा है लोवर सॉल्यूट कॉंसेंट्रिशन सॉल्यूट कॉंसेंट्रिशन बहुत कम है तो उसको कॉंसेंट्रेट करना है हमको कॉंसेंट्रेट करने के उसमें से पानी निकालेंगे पानी निकालेंगे तो यह पानी किसमे जा रहा है सेल में जो के इस hypotonic solution में रखा गया जब सेल में पानी जा रहा है तो इंडोस्मोसिस हो रहा है इंडोस्मोसिस के कारण सेल का वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है और एक question यहाँ पर है आप शायद देख चुके होंगे सेल विकम्स टर्जिट ड्यू टू बस यह लाइन आपके यह वर्ड जैसे आपके आपने देखा आपके मन में यह स्ट्राइक करना चाहिए टर्जिट थोड़े तेर पहले मैंने पढ़ कि इंडॉस्मوसिस की टाइम की अपके लुए ठी क्वचन परिये और मैंने बताया था अबी फ्लासिट तर्जिट क्या एंक्वचन भी कम ट्रजिट पढ़िए और गेम कह वर्ट एंडुस्मोसिस यह इंडूस्मॉसस लिख लिखा वह एक्य। है हां है diffusion है plasmolysis है यह सबसे confuse मत होई है इंडोस्मोसस पर टिक मारेगे यह मस्ज़ यह हो सता plasmolysis हो गई कि होगा आप यह बढ़ चुके हैं यही अजुसे होगा cell becomes dergit entry of water और volume increase कर गया ठीक है I hope आपको आज का यह video समझ में आया होगा endosmosis, exosmosis, hypertonic, hypotonic, osmosis यह सब concept आपका clear हो गया होगा हमेशा solvent move करता है मैंने beginning में यह कहा था solvent यहाँ पर पानी है इसलिए पानी move कर रहा है आपर father of plant physiology steffens hall है germination seeds plant conditions क्या-क्या है germination का आपको पता चलिया है दिखी caution में ऐसे भी आ सकता है oxygen moisture temperature यह भी दे सकता है या फिर air water temperature भी लिख सकता है seed coat impermeability क्या होता है imbarbition, osmosis यह सारा concept आपका clear हो गया है imbarbition का मैंने example बताया है wooden door और window frame में ऐसा होता है ठीके friends आज यह video tutorial में इतना ही हमारे next class में हम लोग photosynthesis से start करेंगे I hope आपको मेरा आज का video समझ में आया होगा जो मैंने पढ़ाया वो आपको समझ में आया होगा अगर आपको यह video पसंद आया तो please please इसे like कीजिए अपने friends के साथ share कीजिए और मेरे चानल को subscribe कीजिए ताकि जब मैं new videos upload करू तो आपके पास notification आ जाए thank you for watching